नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त देवेंद्र सिंह, आपके favourite YouTube channel dev people and blog से। दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी शख्सियत से मिलाना चाहता हूं जो अपने आप में एक बहुत ज़बरदस्त शख्सियत है, किसी इंट्रोड्यूस के मोहताज नहीं है। वो गांव की गलियों से निकलते हुए बॉलीवुड के गलियारों तक फेमस है और एक छोटे बच्चे से लेके एक बुजुर्ग के दिल में रहने वाले deepak kapoor जी के पास आए हम आज और आपको इंट्रोड्यूस कराएंगे, एक एक बातें बताएंगे। वो फेम है एक छोटी से छोटी हरियाणवी कल्चर से जुड़े हुए एक एक चीज़ उन्होंने पकड़ी है। आप जैसे आपने देखा लाल पिलो रहा था, वो सुल्तान फेम है। बहुत गजब के कलाकार हैं, गिनवाते गिनवाते दोस्तों रात से सुबह हो जाएगी, सुबह से शाम हो जाएगी। तो मिलवाते आपको ऐसी ज़बरदस्त शख्सियत से।
नमस्कार दोस्तों, आ, मैं आपका हरियाणवी देशी कलाकार deepak kapoor और भाई साहब ने घड़ी कह दी। भाई साहब सबसे पहले मैं आपका स्वागत करता हूं, अभिवन-, अभिनंदन करता हूं, आभार भी है आपका कि आप, आ, मेरे पास आए और छोटा सा interview रखा आपने। आपका तहे दिल से धन्यवाद, इस्तकबाल है आपका, स्वागत है। आ, बाकी आप जो भी पूछना चाहेंगे मैं बता।
दोस्तों आपके सामने है दीप-, deepak kapoor जी और हम आप इनसे आज इतने सवाल पूछेंगे, इतने सवाल पूछेंगे कि हो सकता है कि जो सवाल आपके मन में आ रहे हो शायद आप वो भी पूछना चाहते हो। तो शुरू करते हैं deepak kapoor जी।
जी जी
आम सवाल वही कि शुरुआत कहाँ से हुई,
हाँ जी, ये सर शुरुआत मुझे भी नहीं पता कहाँ से हुई। देसी में पता लगा तो किसर है, क्योंकि अपना चैनल मतलब हरियाणवी चैनल है, है नहीं जी?
कैसे कैसे? हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल।
हाँ, देसी में बतलाओ तो ज़्यादा। हाँ भाई, सबसे पहले तो भाई देवेंद्र का धन्यवाद।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
भाई शुरुआत का बेरा ही नहीं देवेंद्र कब से हुई। जब पैदा हुए तो उसके बाद मेरे गांव की रामलीला, मैं दुजाना गांव से हूँ, दुर्जन शाह फ़कीर का खेड़ा है जी, और फ़कीरों की नगरी है ये। और इस धरती पर जन्म होया एक साधारण परिवार में। पिताजी रामलीला वगैरह में रोल करते थे, हम उनके सानिध्य में रोल करने लगे। और बचपन बहुत छोटी उम्र में, चार पाँच साल की उम्र में ही मंच पे आ गए थे जी। बस फिर हमारे जो, अ, बुजुर्ग लोग थे, जो हमारे वो रामलीला में एक्टिंग करते थे, जो गाते थे, उनके सानिध्य में रहने का बहुत बड़ा मौका मिला गया। उनके दौरे रहे, उन्होंने बड़ी ज्ञान की बात बताई और संगीत सिखाया, डांस सिखाया। छोटी सी उम्र में ही मतलब साड़ी बांध के उस पब्लिक के सामने डांस करते थे और इस तरीके से मेरे जीवन का कैरियर शुरू हुआ।
दीपक जी, दुजाना को अगर हम कलाकारों की भूमि कहें तो गलत नहीं होगा।
बिल्कुल जी, कलाकारों की भूमि है जी, ये कलाकारों की भूमि है। यहाँ पर वेव्स होती हैं जी। मैं आपको एक चीज़ बताऊं, मैंने पहले भी अपने एक interview में रखा था, एवं तहलका में वो आया था कि क्या होता है कि वेव्स जो होती है ना वो कभी ख़त्म नहीं होती।
यहाँ पर जिन लोगों के सानिध्य में हमने सीखा है, जिन लोगों से हम रूबरू हुए हैं, उन्होंने सच्ची आत्मा से, स्पिरिचुअलिटी से, अध्यात्म से संगीत को, नृत्य को और अभिनय को स्वीकारा है और उनके सानिध्य में रह के हमने किया है। तो आज से पचास साल पहले भी जो लोग एक्टिंग कर गए या गा के चले गए, अब मेरे गांव दुजाना से मेरे बड़े ही घनिष्ठ मित्र सुनील दुजानिया भाई, जो कि हरियाणा में परचम लहराया जिन्होंने, उनसे पहले इकबाल दुजानिया जिन्होंने लक्ष्मीकांत प्यारेलाल के साथ ढोलक की सेवा की इकहत्तर से लेकर और पिचासी तक, जो एक, बल्कि इकहत्तर से नहीं कहूँगा मैं, लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी जब से थे तब से लेकर और बाद तक भी जो उनके साथ सानिध्य में रहे, ढोलक पे काम किया, इकबाल दुजानिया जी, मैं उस दुजाना की पवित्र भूमि से हूँ। यहाँ के बहुत बड़े राइटर भी हुए हैं, यहाँ पर कवालियाँ भी होती थी क्योंकि ये रियासत थी। और मेरे बुजुर्ग सैंतालीस में यहाँ पर आए पार्टीशन के दौरान, और यहाँ पर आए तो सबसे पहली जुबान जो हमारी थी, क्योंकि हम लोग पाकिस्तान से माइग्रेट होकर आए थे, बहुत घना दुख का विषय था कि भाई हमें हिंदुस्तान पाकिस्तान का बंटवारा हुआ, मेरे माँ बाप यहाँ आए और भाई यहाँ पर आके उनका यह भाषा समझ में नहीं आया करती, और आज देख मैं किसी कटा कटा हरियाणवी बोलने ला रहा हूँ। है ये सब क्या है कि मेरा जन्म हरियाणा में हुआ है, मैं हरियाणवी हूँ। बीच में मैं आपको एक वाक्य सुनाता हूँ कि मैंने लास्ट ईयर फिल्म की थी Jai Hind sir, produced by Harish Arora and direct by also Harish Arora. उन्होंने पहले फिल्म बनाई थी गुलाबो जर जोर और जमीन। तो जब उस फिल्म में मैंने भी एक किरदार किया, तो उस किरदार की जब डबिंग के लिए मैं चंडीगढ़ गया तो मेरे से पंजाबी नहीं बोली गई।
अच्छा जी।
हाँ जी, पंजाबी। वो बोले जी आप deepak kapoor you are Punjabi. मगर मैं पंजाबी तो हूँ, बाकी कति देसी हो लिया सू। मैंने हरियाणवी इतना घना बोल लिया कि पंजाबी बोलते आनी ऐसा लगे कि बनावटी बोल रहे हैं, और देसी बोलते आनी मैं ऐसा लगे भाई टिपिकल आदमी है। तो क्या है कि जी यहाँ पर जितने भी लोग मेरे दुजाना नगरी में बहुत सारे कलाकार हैं और पूरी नगरी का, पूरे गांव का बड़ा ही प्रेम मिलता है। और जब मंच पे होते हैं हम तो पूरे गांव का आशीर्वाद होता है मेरे साथ, और उस आशीर्वाद को लेके मैं मुंबई तक भी पहुंचा हूँ।
सर, हमारा हरियाणा कलाकारों की भूमि भी कह सकते हैं, तो हम अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे सर की पहली शुरुआत कहाँ से स्टार्ट हुई?
पहली शुरुआत हुई जी मेरी यहाँ पर एक रामलीला के मंच पे, और सतासी में, छियासी में हमारे मास्टर बलवान सिंह जी राठी मायना गांव से हिंदी के अध्यापक थे हमारे, उन्होंने मुझे अयूब खां का रोल दिया और लाल बहादुर शास्त्री का रोल एक भाई ने किया था, ईश्वर नाम था। और मेरे साथी थे राकेश देहराज था, रमेश नाई क्या करते हम थे, रमेश दिचौआ और भाई राम अवतार था। तो ये काफ़ी मेरे साथी थे। तो मैं अयूब खां बनाई, इन्होंने मेरे साथ हमने रागनी भी गाई और वो छियासी में मेरे को पहला मंच मिला। सतासी में फिर मैंने एक फिल्म बन रही थी, हमारे आदरणीय हरीश अरोड़ा जी ने फिल्म बनाई थी जर जोर और ज़मीन, तो उसमें भी हमारे शिरकत करी थोड़ी बहुत, लेकिन रोल इतना स्पष्टीकरण नहीं हो पाया हमारा।
उसके बाद नाइन्थ क्लास में टेंथ क्लास की और प्लस वन क्लास में मैं दुजाना कॉलेज में आ गया जी। वहाँ पर मेरे बड़े भाई सुनील दुजानिया, जो अब इस दुनिया में नहीं है, हरियाणवी लोक गायक, उनके साथ मिलके रागनिया, मोनो एक्टिंग, ऑर्केस्ट्रा, माइम, हमारे जोगेंद्र अहलावत सर थे, हमारे जो इंचार्ज थे, कंटीजेंट इंचार्ज थे, उनके साथ रह के जी बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। और यूथ फेस्टिवल में उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में कई साल के बाद प्राइज लेके आया जी, मुझे अच्छा लगा। मैंने गज़ल गाई थी जी वहाँ पर।
बहुत अच्छी बात सर। तो सर जैसे अभी आपने बताया कि अपने दुजाना से एक से एक अच्छे कलाकार निकले हैं, जैसे सुनील दुजाना जी का आपने जिक्र करा, वो आज स्वर्ग में है, लेकिन उनकी लोकप्रियता आज भी लोगों के दिलों में जिंदा है।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल
तो सर आपका जो फ्रेंड सर्कल था वो बहुत ही अच्छा रहा।
जी। मैंने फ्रेंड सर्कल से बहुत कुछ सीखा है। जैसे मैंने बताया कि गुरुजी थे मेरे पन्नालाल जी सोलंकी। पन्नालाल सोलंकी से मैंने हारमोनियम का जो बेसिक था, संगीत का बेसिक सीखा। उसके बाद मेरे घनिष्ठ मित्र जो रहे हैं शिव निगम, सिद्धार्थ वत्स, यानी कि जिन्होंने आ, हम आज तुम्हें बजरंग बली की कथा सुनाते हैं, उनका बड़ा ही हिट हुआ था जगदम्बा कैसेट कंपनी में। टी सीरीज का भी ऑफर आया और बहुत उम्दा कलाकार, उनसे सुरीला आदमी हरियाणा में नहीं है, मैं आज डंके की चोट पे कह सकता हूँ।
बिल्कुल सही कह रहे
और अशोक वर्मा जी, डॉक्टर अशोक वर्मा आज पीएचडी हो गए मेरे भाई, एमडी यूनिवर्सिटी में संगीत विभाग में। डॉक्टर मुकेश वर्मा जी, इन लोगों के सानिध्य में रह के बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। कमल शर्मा था एक मेरा मित्र, उसने मुझे हारमोनियम पे बहुत अच्छे कॉर्ड्स नोटेशन जो है उसने सिखाई और उन सब मित्रगणों से हमने संगीत सीखा। और एक्टिंग के क्षेत्र में आए जब हम, तो हमें बहुत अच्छे अच्छे लोग मिले। महावीर गुड्डू भाई साहब का जिक्र करना मैं नहीं बोलूँगा। महावीर गुड्डू जी 95 में, 94 में वो हमें बल्कि स्टेट फाइट कराया उन्होंने। उन्होंने एक नाटक में मुझे चांस दिया, मैंने नट का रोल किया। नट का रोल करने के बाद मैं एक वो सुनाऊं आपको, क्या बोला था मैंने,
हाँ बिल्कुल सर।
ऐसा नाटक तू हमसे, ये बैरे ताबिल है, कराए है क्या जी ऐसा नाटक तू हमसे कराए है क्या, वो जिसमें आती कहीं तुक नजर ही नहीं, और रूप के सूप में वो बात उड़ जाए है, वो सत्य क्या है ये हमको खबर ही नहीं। तो इस तरीके से नट का रोल किया डांस वांस करके। तो गुड्डू भाई साहब बहुत परेशान हो, मतलब खुश हुए कि यार कमाल कर दिया दीपक, तू तो हारमोनियम भी जाना है, डांस भी जाना है। मैं कहा जी आपका आशीर्वाद है, मुझ पर गुरुओं की बहुत ज़्यादा कृपा रही है। गुड्डू भाई साहब ने बहुत पॉजिटिव आदमी है और हरियाणा के वो एक स्तंभ है और उनके पद चिन्हों पे चल रहे हैं हम लोग। उन्होंने हरियाणा को एक नई दिशा दी। देखो, उन्होंने नाटक किए, गाया भी, एक्टर भी रहे हैं वो बहुत उम्दा और और सबसे पहले बहुत अच्छे इंसान भी हैं। भाई साहब का सल्यूट है।
इनकी अगर हम बात करें, इन्होंने हरियाणा के कल्चर से लेके बॉलीवुड के गलियारों तक अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया है। सर हम बात करेंगे आप जब आपकी बॉलीवुड की स्ट्रगल के बारे में।
बॉलीवुड का स्ट्रगल मेरा काफ़ी पुराना है। मैं आपको बता बात बताऊं, सुल्तान फिल्म का ऑडिशन पहले होया, दंगल फिल्म का ऑडिशन।
बिल्कुल सर।
दंगल फिल्म का ऑडिशन रोहतक में होया तो भाई ने एक ने फ़ोन किया, मैंने उसको कहा यार मेरा मेरे को एक्चुअली फोकस हरियाणा वालों ने बाउंड किया हुआ था, मैं और किसी चैनल पे उस किसी फिल्म में नहीं जा सकता था। ये जितनी बातें कहूँगा मैं सत्य के आधार पे कहूँगा और तथ्यों के आधार पे कहूँगा। तो मैं दंगल का ऑडिशन नहीं दे पाया और मुझे पता चला कि भी दंगल का ऑडिशन रोहतक शहर में, मेरा गांव दुजाना है। बड़ा दुख भी हुआ कि मैं इस फिल्म का हिस्सा होना चाहिए था, लेकिन कहते हैं ना जी, अगर इरादे नेक हैं तो ईश्वर भी साथ देता है। उसके बाद कुछ ही महीने के बाद रोहतक में ऑडिशन हुआ। हमारे आदरणीय बड़े भाई साहब और हरियाणा के बड़े उम्दा कलाकार रघुविंदर मलिक भाई साहब हैं, हरविंदर मलिक जी के छोटे बड़े भाई, उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि सागर विला होटल के अंदर ऑडिशन चल रहे हैं। और मैं जब शाम को गया तो वो पैकअप कर रहे थे। दीपक मल्होत्रा बहुत बड़े कास्टिंग डायरेक्टर हैं वो। तो मैंने भाई साहब से रिक्वेस्ट की, जी मेरा नाम, मैं आया हूँ इतनी दूर तक चाल के, गर्मियों के दिन थे, बस एक कुर्ता डाला हुआ था, एक पाजामा बिल्कुल साधारण सा, और परना डाला हुआ था। और जैसे ही मतलब ऑडिशन शुरू हुआ, वो बोले जी हम सिर्फ ये आदरणीय बुजुर्ग ने कहा है तो आपका ऑडिशन ले रहे हैं। तो मैंने जैसे ऑडिशन दिया जी, ठीक दो महीने के बाद मुझे फ़ोन आता है कि जी you are select in Yashraj production in Sultan movie. मैंने सोचा कोई मजाक कर रहा है, मगर क्यों फद्दू बना हुआ है। मैंने फ़ोन काट दिया। पाँच मिनट के बाद फिर फ़ोन आता है, मगर यार मैं किसी प्रोग्राम में बैठा हूँ। मैंने फिर फ़ोन काट दिया। जब अगली सुबह हुई तो फिर उनका साढ़े नौ बजे फ़ोन आता है। मैंने नंबर देखा तो वो मुंबई का नंबर था और यशराज प्रोडक्शन से फ़ोन था कि you are select in Sultan movie और आपका एक ऑडिशन और होगा और क्या आप यशराज के साथ काम करेंगे? मैं कहा क्यों नहीं करूँ, बाज का करूँगा मैं तो। तो इस तरीके से सुल्तान मूवी में मेरा सिलेक्शन हुआ। उससे पहले 2012 में 2012 में मैं मुंबई गया। मेरे बहुत ही मित्र, मेरे अनुज, मेरा छोटा भाई जैसा है, मनोज राठी भाई, मनोज राठी मुंबई में रहता है, तो वो मुझे लेके गया मुंबई। तो वहाँ पर मैंने सीरियल कराया देवों के देव महादेव, उसके अंदर हूँ लाइफ ओके पे किया जी, देवों के देव महादेव, सौभाग्यवती भव, और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट किए मैंने मुंबई में रह के।
लाइफ लाइफ ओके पे था सर।
लेकिन मैं पाँच छः महीने रुका था वहाँ पर, उसके बाद मैं वापस आ गया था, मेरी कोई घरेलू प्रॉब्लम थी। फिर मैंने कहा कि मैं यार दूसरे के घर जाकर झाड़ू मारा बम्बे में जाकर, तो एक अपने घर में बैठ के हम चौधर तक काम क्यों ना करा।
सर कहीं ना कहीं हमारी हरियाणा की माटी आपको अपनी तरफ खींच रही थी।
जी जी, मतलब ये हरियाणा से प्रेम है, हरियाणवी बोली से प्रेम है, हरियाणवी एक्सेंट से प्रेम है। और भाई हरियाणवी कत्ती नु क्या करा ना, मतलब कि भाई कि इसके बगैर सरा कोन्या भाई देसी जुगाड़। ये मैं हरियाणवी बोलने ला-, मतलब हिंदी बोलने की कोशिश करने लग, लग रहा हूँ, लेकिन फिर भी मतलब ऐसा है कि भाई हरियाणवी जो है ना हमारा, क्योंकि हाँ कल्चर है हमारा, और जिसके लिए जीते हैं कि मैं एक किसी का शेर है, मैं उधारा ले रहा हूँ इस यूट्यूब चैनल के लिए कि हंगामा खड़ा करना मकसद नहीं मेरा, मकसद है कि तस्वीर बदलनी चाहिए।
बिल्कुल कल्चर,
आग मेरे दिल में ना सही तेरे दिल में सही, पर आग जलनी चाहिए भाई।
क्या बात है सर,
परिवर्तन होना चाहिए, परिवर्तन हो किस तरीके से हो। मैं तो इन जो भाइयों का बहुत ही शुक्रगुजार हूँ। आज नए नए बालक आने ला रहे हैं, हमारे बच्चे हैं, दिलेर खरकिया है, गुलजार है, और हमारा विजय वर्मा है, अजय हुड्डा है, लड़कियां अनु काद्यान हमारी बच्ची है, अनु काद्यान, अंजलि राग, ये ऐसा परिवर्तन लेके आए हैं। सपना चौधरी है, इवन सपना चौधरी भी है, कि उन्होंने हरियाणा को एक नया आयाम दिया है। लेकिन इनसे एक आग्रह भी करूंगा, और जित मिला मैं कह भी दिया करूं कि भाई ऐसा परोसो कि जो सब कोई खा सके, जो सबको हजम हो सके, क्योंकि मैं कोई बनावटी बात नहीं, मुझे इनसे कोई लोभ नहीं है। बहुत सारे कलाकार इसमें मेरे को सभी जानते हैं, दिलेर से शायद मैं एक दो बार मिला हूँ, शायद वो मेरे को पहचाने भी नहीं। लेकिन और जितने भी आर्टिस्ट हैं, जितने भी आर्टिस्ट हैं, मेरा एक सीनियर होने के नाते इनसे ये आग्रह भी है कि जो भी काम करें वो अच्छा करें, किरदार में रह के करें। कि, कि कहते हैं ना कि वो सेंट की खुशबू तो कुछ टाइम की होती है, लेकिन किरदार की खुशबू जमाने याद रखते हैं, जमाने याद रखते हैं।
जमाने याद रखते हैं।
वो करते हो तो भाई इस चैनल ने भी शेयर भी कर दियो और लाइक भी कर दियो और सब्सक्राइब।